हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 7 January 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चंस हैं। PDF अवेलेबल है विद notes, MCQ है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या आप इसे वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में जो डाउनलोड का लिंक आता है वहां से ले सकते हैं। बहुत तरह के क्वेश्चन है, जैसे किस देश के प्रधानमंत्री ने भारतीय दौरा रद्द कर दिया, वो भारतीय गणतंत्र दिवस समारोह के चीफ गेस्ट थे। किस यूरोपीय राष्ट्र ने 7 हफ्ते का लॉकडाउन लागू कर दिया, मैप के थ्रू आपको बताएंगे, वर्ल्ड मैप में कहाँ है वो देश। Bird Flu के किस वायरस की वजह से देश के कई राज्यों में बड़ी संख्या में पक्षियों की मौत हो रही है, लाखों की संख्या में मौत के मामले सामने आ रहे हैं। सऊदी अरब ने किस देश के लिए अपनी ज़मीनी और समुद्री सीमा खोल दी है, जिस पर कई देशों ने प्रतिबंध लगा दिए थे, इसका भी मैप के थ्रू आपको बताएंगे दोनों देशों के बारे में, सऊदी अरब और उस देश के बारे में। देश का सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित हुआ है? भारत और पाकिस्तान ने अपने परमाणु ठिकानों की सूची का आदान प्रदान किया है नए साल में, तो ऐसा किस समझौते के तहत हुआ है, वो समझौता क्या है? अब भारत के सिक्सटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर का खिताब किस खिलाड़ी को मिला है? किसान कल्याण मिशन किस राज्य ने शुरू किया है? और भी कई क्वेश्चन है, सब पर डिटेल में बताएंगे MCQ के थ्रू। तो पहला क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट, किस देश के प्रधानमंत्री ने भारतीय गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि के तौर पर 26 जनवरी 2021 का दौरा रद्द कर दिया? आंसर होगा United Kingdom. Okay, United Kingdom के प्राइम मिनिस्टर हैं Boris jonson, तो उन्होंने भारत दौरा रद्द कर दिया है। देखिए, यूनाइटेड किंगडम में वहाँ पर कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन सामने आए हैं, उसके बाद से वहाँ हालात ख़राब हो गए हैं और उसी के बाद से ऐसा लग रहा था कि जॉनसन कहीं रद्द न कर दें, तो उन्होंने भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फ़ोन किया और इस पर खेद जताया है कि वो नहीं आ पा रहे हैं रिपब्लिक डे समारोह के चीफ गेस्ट के तौर पर। अगला क्वेश्चन लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। Covid 19 के नए स्ट्रेन और उससे होने वाली मौतों के बढ़ते प्रकोप के चलते किस यूरोपीय राष्ट्र ने 7 हफ्ते का लॉकडाउन लागू कर दिया है? आंसर होगा इंग्लैंड। ओके, इंग्लैंड ने किया है। और देखिए, आपको मैप में ले चलते हैं कि यूनाइटेड किंगडम कहाँ है और उसमें इंग्लैंड कहाँ है और अदर जो राष्ट्र हैं वो सब कहाँ हैं। ओके, क्योंकि अक्सर ये कन्फ्यूजन रहता है यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन, इंग्लैंड, इन सब में। ओके, कई लोग ये कमेंट करके मुझसे पूछते हैं वीडियो में। तो वर्ल्ड मैप पे ले चलते हैं और ये रहा वर्ल्ड मैप आपके सामने और सामने है प्यारा भारत। तो यहाँ से यूरोपीय देश की ओर चलेंगे तो ये रहा यूनाइटेड किंगडम। ओके, यूनाइटेड किंगडम चार नेशन से मिलकर बना है, चार राष्ट्र से मिलकर बना है ये कंट्री। कौन कौन? इंग्लैंड है, स्कॉटलैंड है, वेल्स है और नॉर्दर्न आयरलैंड। ओके, देखिए यूनाइटेड किंगडम जो है वो मल्टीनेशनल कंट्री है, यानी बहुराष्ट्रीय देश है, ठीक है। और इसके प्राइम मिनिस्टर है Boris jonson, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट बात है, इसको समझना चाहिए था, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम के उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से हमने ये डेटा भी आपको लिया है, कंफर्म कर लिया है आपको बताने से पहले, ठीक है। और आपको पता ही कि यूनाइटेड किंगडम में वैक्सीनेशन शुरू हो चुका है, लेकिन कोरोना का कहर जो है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। और उन्होंने कहा है कि इंग्लैंड में सात हफ्ते का पूर्ण लॉकडाउन रहेगा, ठीक है। देखिए स्कॉटलैंड में पहले ही लागू हो गया था, वहाँ के जो फर्स्ट मिनिस्टर होते हैं उन्होंने पहले ही वहाँ लॉकडाउन की घोषणा कर दी थी। तो अब प्राइम मिनिस्टर जो यूनाइटेड किंगडम के हैं उन्होंने इंग्लैंड में आ, ये लॉकडाउन घोषित किया है सात हफ्ते का, ठीक है। और ये फरवरी के मध्य तक ये नया स्टे ऑन होम लॉकडाउन रहेगा, मतलब घर में ही रहना होगा वहाँ पर लोगों को, जैसे इंडिया में जो लॉकडाउन था उसी तरीके से, ओके। और नए स्ट्रेन आने के बाद से वहाँ Covid 19 के मरीजों की संख्या बढ़ गई थी, मौत का आंकड़ा भी बढ़ गया था। हालांकि वहाँ पर वैक्सीनेशन शुरू हो चुका है। ऑक्सफोर्ड की एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है जिसको भारत में भी परमिशन मिली है, तो उसको वहाँ मंजूरी मिली हुई है और वहाँ पर वैक्सीनेशन चल रहा है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, मुझे लगता है समझ गए होंगे आप। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले बता दूं कि 2020 का जनवरी से दिसंबर तक का करंट अफेयर्स का बुक अवेलेबल है Amazon पे। बेस्ट सेलर बुक बन चुकी है। बेस्ट सेलर मतलब गवर्नमेंट एग्जाम के जितने भी बुक्स हैं उसमें ये नंबर वन बुक अभी Amazon पर बिक रही है। हजारों लोग डेली ये बुक ले रहे हैं, ओके। चार सौ बत्तीस पेज की बुक है और एक एक टॉपिक को बेहतरीन ढंग से समझाया गया है और इंडेक्सिंग भी इस तरह है, आप सीधा उसी पेज पर पहुंच सकते हैं, ओके। काफ़ी मोटी बुक है, तो आप देख सकते हो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और इसका PDF भी अवेलेबल है, सस्ते में है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, Bird Flu के किस वायरस की वजह से भारत के कई राज्यों में बड़ी संख्या में पक्षियों की मौत हुई है और सरकारों ने अलर्ट जारी किया है? वायरस का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट बात है। आंसर होगा H five N eight, okay, H five N eight. इसको एवियन इन्फ्लुएंजा फ्लू कहते हैं, यानी Bird Flu कहते हैं। तो उसकी वजह से पक्षी जो है वो इन्फेक्टेड हो रहे हैं और वो मर रहे हैं, ओके। तो ये जो वायरस है इसके कई सारे रूप होते हैं और ये वायरस का नाम है H five N eight, okay.
हालांकि ये जो वायरस है उससे ह्यूमन पर इफेक्ट नहीं हो रहा है। ओके, और जितने भी पक्षी मर रहे हैं उनमें से बहुत सारे जो पक्षी हैं उनकी जो डेड बॉडी है उसका सैंपल लेकर टेस्ट किया जा रहा है कि क्या उनमें कोई और वायरस तो नहीं है, क्योंकि इसी तरीका का इन्फ्लुएंजा वायरस होता है एच फाइव एन वन, वो बहुत ख़तरनाक होता है पक्षियों के लिए भी और इंसानों के लिए भी। ओके, तो ये भी देखा जा रहा है अलग-अलग जगहों पर कि कहीं H five N one virus तो नहीं है। और अभी अच्छी बात यह है कि चिड़ियों की जो मौत की वजह है वो एच फाइव एन वन नहीं बल्कि एच फाइव एन एट है, जो आंसर में आप देख रहे हो एच फाइव एन एट। देखिए ये वायरस जो है Bird Flu का एक, एक तरह से रूप है, वायरस है, और अभी तक इससे इंसानों की मौत के मामले नहीं हैं। हिमाचल प्रदेश के जो पोंग डैम इलाका है वहाँ पर बहुत सारे प्रवासी पक्षियों की मौत हो चुकी है। सबसे पहले वहीं देखा गया था बार हेडेड गीज जो पक्षी है, जो हाईएस्ट फ्लाइंग बर्ड है, और ये पक्षी सर्दी के दिनों में हिमालय को पार करके इंडिया आते हैं ब्रीडिंग करने के लिए, तो वो बहुत सारे मारे गए थे, मर गए थे। केरल में इक्कीस हज़ार पक्षी मर गए। हिमाचल प्रदेश में दो हज़ार से ज़्यादा प्रवासी पक्षी मृत पाए गए थे। राजस्थान में, मध्य प्रदेश में कई सौ पक्षी मृत पाए गए। हरियाणा में द हिंदू की एक न्यूज़ मैं देख रहा था कि हरियाणा में पिछले दस दिनों में चार लाख पोल्ट्री जो पक्षी हैं, यानी पोल्ट्री फार्म में जो मुर्गे पाले जाते हैं, उनकी असामान्य मौत हुई चार लाख। तो अलग-अलग राज्यों ने अलर्ट जारी कर दिया है। ये भी इम्पोर्टेंट बात है क्योंकि Covid 19 आया, उसके बाद अब Bird Flu के मामले भारत में देखने को मिल रहे हैं, और ये खतरा कहीं ऐसा ना हो जाए कि वो वायरस इन मतलब ह्यूमन में म्यूटेट करके आ जाए, तो ये खतरा बना हुआ है और इसको लेकर काफ़ी सतर्कता बरती जा रही है। जैसे केरल ने Bird Flu को राज्य आपदा घोषित कर दिया है। ओके, हिमाचल प्रदेश ने तो बाहर से किसी भी तरह के चिकन, मछली या अंडे इन सब के मंगवाने पर रोक लगा दी है, बैन लगा दिया है। ओके, अच्छा, चाइना में भी Bird Flu के मामले सामने आए थे। ओके, तो उसके बाद अब इंडिया में ही देखने को मिल रहा है। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। सऊदी अरब ने किस देश के लिए अपनी ज़मीनी और समुद्री सीमाएं खोल दी हैं जिस पर कई देशों ने प्रतिबंध लगाए थे, आसपास के कई देशों ने? आंसर है कतर। देखिए, एक साल से वहाँ राजनयिक संकट चल रहा था और ख़त्म करने के लिए दोनों देश सामने आए हैं, और ख़ासतौर पे अमेरिका जो है वो एक तरह से इसमें बीच में आया और उसने दोनों देशों के नेताओं के बीच में संबंध बेहतर करवाए हैं, ऐसी रिपोर्ट आई है मीडिया में। ठीक है, और खाड़ी देशों के लिए यानी गल्फ़ कंट्री के लिए ये बहुत बड़ी घटना मानी जा रही है, क्योंकि कतर के साथ कई उनके जो पड़ोसी देश हैं उनके साथ स्थिति ठीक नहीं थी। ओके, संबंध अच्छे नहीं थे। तो मैप में देख लेते हैं सऊदी अरब और कतर को।
तो फिर से वर्ल्ड मैप देखते हैं और सामने है प्यारा भारत। ओके, तो यहाँ से जब खाड़ी देश की ओर चलेंगे, गल्फ कंट्री की ओर, तो ये रहा सऊदी अरब। यहाँ पर जो बड़ा सा देश दिख रहा है वो है सऊदी अरब, और उसी से सटा हुआ उस तरफ है छोटा सा कतर। ओके, कतर। तो 5 जनवरी को सऊदी अरब में खाड़ी देशों के नेताओं की जो एक मीटिंग हुई, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है जीसीसी, उसकी मीटिंग से पहले ये घोषणा कर दी गई। सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन और मिस्र ने देखिए साल 2017 में ही कतर से राजनयिक और कारोबारी और जो यात्रा संबंधित वो चीज़ें हैं उस पर रोक लगा दी थी 2017 में ही। ठीक है, कई सारे देशों ने मिलकर, सऊदी अरब ने, संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई, बहरीन और मिस्र ने। तो अब एक तरह से जो संबंध है वो बेहतर शुरू हुए हैं। आरोप इन देशों ने यही लगाया था कि कतर जो है वो आतंकवाद बढ़ा रहा है। ओके, लेकिन अब स्थिति सामान्य हुई है और सऊदी अरब और कतर एक तरह से साथ में आए हैं और पुरानी जो उनकी कटुता थी उसको ख़त्म करने की कोशिश की है। ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट एक इवेंट है, बड़ी बात है, इसलिए मैंने थोड़ा बताया आपको डिटेल में। अगला क्वेश्चन, देश का सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित हुआ है? किस यूनियन टेरिटरी में कंट्रीज highest Meteorological Centre स्थापित हुआ है? आंसर होगा लद्दाख। ओके, लद्दाख की राजधानी है लेह, वहाँ पर स्थापित किया गया है मौसम विज्ञान केंद्र और समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है साढ़े तीन हजार मीटर। ओके, साढ़े तीन हजार मीटर। वैसे अगर ये सवाल हो कि दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र कहाँ पर है, तो एवरेस्ट में स्थापित किया हुआ है चाइना ने। पिछले साल ही 2020 में स्थापित किया था चाइना ने एवरेस्ट पर। लेकिन अगर भारत की बात होगी कि सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र कहाँ पर है, तो लद्दाख में। लद्दाख में कहाँ? तो लेह में स्थापित हुआ है। अब पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं हर्षवर्धन, डॉक्टर हर्षवर्धन, तो उन्होंने ही इसका उद्घाटन किया है हाल ही में। और इस मौसम विज्ञान केंद्र के खुलने की वजह से ये होगा फ़ायदा कि लेह, करगिल और उस आसपास के जो क्षेत्र हैं वहाँ पर पूर्वानुमान लगाया जा सकता है मौसम का। एक तो वहाँ के लोगों के लिए ज़रूरी था क्योंकि बादल फटने की घटनाएं होती हैं, अचानक बाढ़, हिमस्खलन, इस तरह की घटनाओं का सामना करना पड़ता है और इससे नुकसान होता है लोगों को। और दूसरी बात ये भी है, चाइना के साथ टेंशन भी चल रहा है, तो ऐसे में सेना को भी काफ़ी ज़रूरत थी कि मौसम विज्ञान केंद्र हो ताकि एक्चुअल स्थिति पता चल सके, मौसम आगे एक महीने में या हफ्ते में या पंद्रह दिन में क्या करवट लेने वाला है मौसम। ठीक है, तो जैसे पैंगोंग लेक लेक पर, पैंगोंग झील जो है वहाँ पर टेंशन चल रहा है, तो वहाँ की स्थिति की जानकारी एकदम बढ़िया से मिल पाएगी। द्रास सेक्टर है, चांगथंग है, नुब्रा है, ये सब इलाकों की अच्छी तरह से जानकारी मिल पाएगी। सेना को भी मदद मिलेगी अगले जो उनकी तैयारी है ठंड से बचने के लिए, या अगर हिमस्खलन ही होना है, ओके, तो वो सब पता चल जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत और पाकिस्तान ने 1 जनवरी 2020 को अपने अपने परमाणु ठिकानों की लिस्ट जो है वो आदान प्रदान किया। तो ऐसा किस समझौते के तहत हुआ है? इस समझौते का नाम क्या है? इसका आंसर होगा परमाणु ठिकानों पर हमले के विरुद्ध समझौता। इंग्लिश में कहेंगे इसे agreement on prohibition of attacks against nuclear installation and facilities. ये समझौता कब हुआ था? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में 31 दिसंबर 1988 को सिग्नेचर किया गया था, 31 दिसंबर 1988 को। ओके, और लागू कब से हुआ? तो समझौता हुआ है 27 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे से, 27 January 1991 से लागू हुआ। और इस समझौते में यही है कि भारत और पाकिस्तान जो है हर वर्ष, हर साल 1 जनवरी को अपने अपने जो परमाणु ठिकाने हैं, एटॉमिक जो सेंटर्स हैं, उनकी सूची लिस्ट आदान प्रदान करेगा, एक दूसरे को देगा और लिस्ट में परिवर्तन होते रहते हैं तो उन सब की भी जानकारी देगा। और भारत और पाकिस्तान जो है वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से एक दूसरे के परमाणु ठिकानों पर हमला नहीं करेगा, नुकसान नहीं करेगा। तो ये सब स्थिति है। देखिए, इस दौरान जो एग्रीमेंट लागू हुआ उसके बाद काफ़ी टेंशन भी हुआ कई बार, लेकिन दोनों देश जो हैं वो 1 जनवरी को लिस्ट के आदान प्रदान करते रहते हैं, उसमें कोई कमी नहीं आई। अगला क्वेश्चन है, भारत के सिक्सटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर का खिताब किस खिलाड़ी को मिला है? सिक्सटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर का खिताब, आंसर होगा लियोन मेंडोका। ओके, मात्र 14 ईयर के हैं। ओके, और अब फोटोग्राफ भी आपको दिखा देते हैं। और उन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया, लॉकडाउन में यूरोप में फंसे रहे, लेकिन उन्होंने चेस का यानी शतरंज का जो खेल है वो करते रहे और उनके उनका अंक काफ़ी बेहतर हुआ और उसके बाद उनको ग्रैंड मास्टर का खिताब दिया गया। देखिए, इससे पहले छियासठवां जो यानी सिक्सटी सिक्स्थ ग्रैंड मास्टर का अवार्ड मिला था आकाश को, चेन्नई के थे आकाश, और सिक्सटी सेवेंथ इनको मिल गया। क्या होता है ग्रैंड मास्टर? देखिए, ये इंटरनेशनल शतरंज महासंघ के द्वारा दिया जाने वाला एक तरह का टाइटल है और सर्वोच्च खिलाड़ी टाइटल है। और इसमें जब अवार्ड मिल जाता है ग्रैंड मास्टर का तो एक तरह से अलग पहचान बनती है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किसान कल्याण मिशन किस राज्य ने 6 जनवरी 2021 को शुरू किया, लॉन्च किया? आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की सरकार ने, वहाँ के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, ओके, तो आप न्यूज़ भी देख रहे हैं, तो उन्होंने इसको लॉन्च किया है। किसानों की आय दुगुनी करने का उनका दावा है कि कह रहे हैं कि विशेष कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं, इसके थ्रू किसानों की आय डबल करेंगे। ओके, और इसे कृषि कानूनों के प्रति जागरूक भी किया जाएगा, अलग-अलग जो विकास खंड हैं राज्य में, ज़िले में, तो वहाँ पर किसानों को जानकारी दी जाएगी। ओके, प्रदर्शनी लगाई जाएगी, कृषि करने का यानी खेती करने के जो नए तरीके हैं उसके बारे में जानकारी दी जाएगी, गोष्ठियाँ होंगी। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशंस ने किस भारतवंशी को चीन में रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है? चीन में। आंसर होगा सिद्धार्थ चटर्जी। ओके, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरिस, तो उन्होंने ही सीनियर यूएन ऑफिसर हैं सिद्धार्थ चटर्जी, तो उनको रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है। ओके, रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर का काम क्या होता है? तो देश में यूनाइटेड नेशंस के महासचिव के प्रतिनिधि होते हैं वो एक तरह से। ओके, और इससे पहले चटर्जी जो है वो केन्या में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर थे और अब चीन में वो हो गए हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस राज्य ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों के लिए सम्मान राशि बढ़ाकर तीन करोड़ रुपए कर दी है? आंसर होगा राजस्थान। राजस्थान सरकार ने ओलंपिक, एशियाई और राष्ट्रमंडल खेलों में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों के लिए जो सरकार की तरफ से इनाम दिया जाता है उसको तीन से चार गुना बढ़ा दिया है। जिसी के फैसले के तहत ओलंपिक खेलों में गोल्ड जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं उनको पहले पचहत्तर लाख रुपए मिलते थे, तो अब तीन करोड़ रुपए मिलेंगे। रजत पदक जीतने वाले को पहले पचास लाख रुपए मिलते थे, तो अब दो करोड़ रुपए मिलेंगे। और कांस्य पदक जीतने वाले को, कांस्य पदक जीतने वाले को पहले तीस लाख रुपए मिलते थे, तो अब एक करोड़ रुपए दिए जाएंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ये फैसला किया है। वहाँ के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। और राजधानी क्या है? जयपुर। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, कैसा लगा ज़रूर बताना और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेक करना PDF और बुक भी Amazon पे जो है। और अभी जो आपने करंट अफेयर्स देखा उसका PDF आ गया है फ्री में, डाउनलोड का लिंक है, क्लिक कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ और भी PDF अवेलेबल है। और हाँ, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करना है और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना।